रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया ने बताया 2000 रुपये के कितने नोट वापस आए। इस साल मई में रिजर्व बैंक ने 2000 के नोट वापस लेने का ऐलान किया था। अब रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने बताया है कि अब तक कितने 2000 के नोट बैंक के पास वापस आ चुके हैं। उन्होंने कहा, हमने 2000 के नोट को वापस लेने का ऐलान किया था और अब तक हमें 3.24 लाख करोड़ की कीमत के 2000 के नोट वापस मिले हैं। अभी भी 12,000 करोड़ के नोट आने बाकी हैं। सत्तासी फीसदी नोट वापस आ चुके हैं। शुक्रवार को रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक में रेपो दर का ऐलान किया और लगातार चौथी बार इसे न बदलते हुए 6.5 फीसदी ही रखा गया। आरबीआई ने शहरी सहकारी बैंकों के लिए बुलेट पेमेंट योजना के तहत गोल्ड लोन की रकम को दोगुना कर चार लाख रुपए कर दिया है। rbibank गवर्नर ने कहा कि जोखिमों को ध्यान में रखते हुए चालू वित्त वर्ष के लिए gdpgrowth का अनुमान 6.5 प्रतिशत पर ही बरकरार रखा गया है। आरबीआई की मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक 4 अक्टूबर से शुरू हुई थी, जो शुक्रवार को खत्म हो गई है।